अजया दोस्तों हम इसका ताँ कि आप सब खेर वाफियत से होंगे तो आज का जो हमारा टापिक है यह शार्ट काट फॉर है डाइजेशन यह यह डाइजेशन अप डिफरेंट मरियूल्स को फाइंड आउट करने का एक ट्रिक कि हम डिफरेंट मरियूल्स को किस तरह पता है तो यह एक ट्रिक है जो हमें बताता है कि कौन सा मलेकूल कौन सी हैवरिडेजेशन में मौझूद है तो सबसे पहले आप एक ऐसे टेबल टेबल बना लेंगे SP SP3D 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 SP3D3 उसके बाद आपने नबरिंग करनी है नम्परिंग जो करनी है कि पहले पहले जो एक SP है ना SP को दूसरा नंबर देना है SP2 को तीसरा नंबर SP3D को 50 इस तरह एक नंबरिंग कर देनी है यह सीरियल नंबर लिका हुआ है SP2 SP SP 2 को तीसरा SP 3 को चौता SP 3D को पांचमा SP 3D 2 को छटा और SP 3D 3 को 17 के साथ माँ नमबर दे देना है अब एक compound एक लेते हैं वो है NH3 ठीक है जी अब हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें कौन सी hybridization मौझूद है सबसे पहले हम nitrogen को देखेंगे कांसे group से related है और इसका atomic number कितना है ठीक है जी इसका atomic number में मुलूम हुआ कि seven है seven atomic number it means किसके number of electron seven है पहले shell में कितने आ जाएंगे दो दूसरे shell में पांच electron आ जाएंगे तो यहां पर हमने यो valence shell electron है ना उनको यहां पर लिख लेना है तो valence shell electron दो शेली मौझूद होते हैं हिड्रूजन के पास valence shell electron में पांच वैलेंस चैल में जो ना पांच electron मौझूद होते हैं तो हम यहां पर लिख लेंगे पांच electron उसके बद हैड्रूजन को देखेंगे इसका valence electron और इसको जितने भी मरकूल्स हैं यह तीन है ना यह तीन हम इनको मल्टिप्लेट कर देंगे जहां पर तो फिर पांच तीन और यह पांच आठ्ट अब अगर यह अंसर हमरे पास आठ्ट आ गया है या आठ्ट से कम आ गया है आठ्ट या आठ्ट से कम देन डिवाइट करेंगे इसको दो से अगर आठ्ट से ज्यादा अगर हमरे पास यहां पर जवाब आया है तो फिर हम इसको आठ्ट के साथ डिवाइट करेंगे अब क्योंकि हमारे पास 8 है तो हम इसको 2 से डिवाइट करेंगे 8 को जब 2 पर डिवाइट के हमारे पास 4 आया और हम फिर टेबल की तरह आएंगे 4 को देखिए किस के आगे लिख हुआ SP3 के आगे 4 लिख हुआ है हमने SP3 को पहले 4 नमबर दिया था तो अब मरपास NH3 में 4th SP3 हैबरिड़िजेशन मौजूद है SP3 हैबरिड़िजेशन अब एक दूसरी एक्जेमपल देखते हैं के ZEFE2 अब जानते हैं ZENON के पर वैलेंस चल में 8 लेक्टरॉन होते हैं बहुत स्टेबल एक मतलब के एक एलमेंट है नोबल गैस है रियक्ट करता नहीं है क्योंके स्टेबल है कन्फिगुरेशन इसकी और इसके वैलेंस चल में 8 लेक्टरॉन मौजूद होते हैं फुलॉरीन हेलोजिन फैमिली से रिलेटेड है तालुक रखता है इसके पास 7 लेक्टरॉन होता है यह जल्दी से रियक्ट करके एक एक लेक्टर नहीं को पता है गैन करते है तो इसके वैलेंस चल में 7 लेक्टरॉन मौजूद है हमने पहले जीनान के वैलेंस चल लेक्टरॉन को लिखा जो के 8 थे फिर फुलॉरीन के जो के 7 हैं अब यह कितनी फुलॉरीन मौजूद है दो फुलॉरीन मौजूद है हमने 7 को 2 से मल्टिप्ली कर दिया था यहां पर 3 हेट्रॉजन थे हमने 3 के साथ मल्टिप्ली किया था अब हमने कितनी के साथ किया है 2 के साथ कि को 2 फुलॉरीन मौजूद है जब आप इसको देखेंगे तो 8 और 24 बाइस बनेंगे अब 22 is greater than 8 so divided by 8 जब less than 8 होगा तब हम 2 से डिवाइड करेंगे जब greater than 8 होगा हम उसे 8 के साथ डिवाइड करेंगे तो उसके बाद क्यूंकि आप ये पूरा पूरा डिवाइड नहीं होता अगर 24 होता तो 8 है तीन 24 हो जाता मुकमल डिवाइड हो जाता मगर आप डिवाइड नहीं हो रहा है आप क्या करेंगे अब 22 को अंदर 8 को बाइड करेंगे 8 multiplied by 2 16 आएगा क्योंकि अगर 8 को 3 के साथ मल्टिवाइड करेंगे तो 24 आएगा हम इसको 2 से डिवाइड कर देंगे अगर 16 आएड से बड़ा होता फिर हम 8 से 2, 3, 6 यहां पर कुछ नहीं बचेगा अब यहां पर जो दो मजूद है यह बाइड पेर है ठीक है जी यह पहले साइन के ओपर जो मजूद है यह बाइड पेर है यह बदा लाउन पेर अफ लेक्ट्रान है तो अब बाइड पेर और लाउन पेर को हम एड़ अप कर देंगे बाइड पेर और लाउन पेर को एड़ अप कर देंगे तो 2 और 3 हमारे पास 5 पिर टेबल के तरफ जाएंगे पांच के साथ कौन सा लिका हुआ है SP3D, इट मीन्स के XEF2 SP3D है, SP3D, अब आंड प्यार और लॉन प्यार को एड़ कर देंगे, अब तीसरी एक्जेम्पल, जो के बोरॉन ट्राइफलॉरॉरॉइड की आप जानते हैं, बोरॉन के वैलेंस शल में कितने उलेक्टरॉन मौझ मौझे हैं, इसका टामिक नमबर 5, पहले दो एलेक्टरॉन मौझे हैं, दूसरे शल में तीन एलेक्टरॉन, तो हमने यहां पर लिख दिये, प्लस फलॉरीन के पास आप जानते हैं, वैलेंस शल में साथ एलेक्टरॉन मौझे हैं, आप मल्टिप्लेट करेंगे, कितनी पुरा डिवाइड हो जाता है, अब हम टेबल की तरह आप जाएंगे, तो यह SP2 है, इसे ट्रीक की यूज़ करने के लिए आपको ग्रूप नमबर आफ एलेमेंट में पता होना चाहिए, कि एक एलेमेंट अब निट्रूजन एकाउंट से ग्रूप में है, तो इसका टामिक जब आपको ग्रूप नमबर के पता चल जाएगा, तो आपको टाम एक नमबर इसली पता चल जाएगा, जब टाम एक नमबर पता चल जाएगा, तो आपने क्या करना है कि वैलेंस शेल के ले ले लेना है, अब उसको जिम्मा कर लेना है, और जो भी आपके पास वैल्यू आ एड़ कर देना है जिसे में आपका मसला हल हो जाएगा अब्रेडिजेशन वाला